इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ozospas Tablet एक एंटीस्पास्मोडिक दवा है। इसका इस्तेमाल मासिक धर्म में दर्द और पेट में दर्द के इलाज में किया जाता है। यह मेंस्ट्रुएशन में होने वाले दर्द, गुर्दे की पथरी के कारण दर्द, पित्त की पथरी के कारण दर्द और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल कोलिक पेन जैसी मांसपेशियों की ऐंठन के कारण होने वाले दर्द से राहत प्रदान करता है। Ozospas Tablet को भोजन के साथ या इसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर परिणाम प्राप्त करने के लिए इसे हर दिन एक नियत समय पर लिया जाना चाहिए। दवा की Dose और आप इसे कितनी बार लेते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों, तब तक इस दवा को लें। The most common side effects of this medicine include nausea, vomiting, and dryness in the mouth. अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। लो ब्लड प्रेशर के कारण आपको चक्कर भी आ सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो वाहन चलाते समय सावधानी बरतें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी भी गंभीर हृदय रोग था या ब्लड प्रेशर संबंधी समस्याएं हैं या आपको लिवर या किडनी की बीमारी है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। इस दवा को लेने के दौरान आपका डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक कर सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।